अस्सलाम वालेकुम कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं सूजी से बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही डिलीशियस नाश्ते की recipe. अगर एक बार बनाकर खा लेंगे तो बार बार बनाने पर मजबूर हो जाएँगे। यहाँ पर हमने लिया है गाइस हाफ़ कप सूजी। हाफ़ कप हम सूजी लिए हैं तो एक कप हम लेंगे यहाँ पर गेहूँ का आटा। तो गेहूँ का आटा और सूजी दोनों हम एक साथ में मिक्स करेंगे, आप देख सकते हैं गाइस। उसके बाद में यहाँ पर मैं डालूँगी गाइस कुटी हुई लाल मिर्च एक चम्मच। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्च डाल देती हूँ। ज़रूरत के मुताबिक नमक डाल दूँगी। नमक जो है कम ही डालिए क्योंकि आगे भी हम नमक डालेंगे और स्नैक वगैरह में नमक जो है थोड़ा कम ही डाले जाते हैं गाइस। तो अब क्या करेंगे, अब इनको मिक्स करेंगे। बढ़िया से मिक्स करने के बाद में गाइस हम जो है इसमें से डेढ़ चम्मच जो है वो आटे को निकाल कर साइड में रख देते हैं क्योंकि आगे हमें उसकी ज़रूरत पड़ेगी, वो हम आपको बताएंगे। तो गाइस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को भगा कर या स्किप करके बिल्कुल मत देखिए वरना आपकी recipe इस तरीके से नहीं बन पाएगी। तो अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा इस recipe को शेयर करें ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिले। यहाँ पर हमने एक से डेढ़ चम्मच आटे को निकाल कर साइड में रख दिया है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनको पानी डालकर इनको हम गूँथ लेते हैं। तो यहाँ पर हमें इनको अच्छे से मिक्स करना है। बढ़िया से मिक्स करने के बाद में गाइस हम क्या करेंगे, हम इसको रख देंगे 10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए ताकि हमारी जो सूजी है वो बढ़िया से फूल जाए। जब हमारी सूजी अच्छे से फूल जाएगी उसके बाद में हम वापस से इनको बढ़िया से मिलाएंगे और मिलाकर अच्छे से इनको हम गूँथ लेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ढीला ही रखूँगी क्योंकि आटा जो है, सूजी हमारी जब बाद में फूलेगी तो आटा थोड़ा और टाइट हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा मैं इस पर ढीला ही रखूँगी, थोड़ा सा पानी डालकर। उसके बाद में यहाँ पर मैं इनको साइड में रख देती हूँ। और जो हमने आटा निकाल कर एक से डेढ़ चम्मच रखा था गाइस, इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे जो है हल्दी पाउडर और उसके बाद में एक चम्मच भर के हम डालेंगे यहाँ पर सफ़ेद वाली तिल। सफ़ेद वाली तिल और हल्दी पाउडर डालने के बाद में हम यहाँ पर पानी डालेंगे और पानी डालकर हम इनका घोल बना लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने नमक आगे ही डाल दिया था क्योंकि हमने जो आटा गूँथा है हमने उसी में से इसको निकाला था, तो हमने नमक आगे डाला है गाइस। तो इसलिए आप जो है हल्दी और तिल डालकर, अगर आपके पास है तिल तो डाल दीजिए, अगर नहीं है तो फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप तिल डालेंगे तो नाश्ता हमारा बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही जायकेदार बनेगा, खाने में बहुत ही क्रंची भी लगेगा। यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज के आलू लिए हैं। आलू को हम कद्दूकस कर लेंगे। तो आलू को हम पानी के अंदर कद्दूकस करेंगे वरना नहीं तो क्या होगा, हमारा जो आलू है वो काला पड़ जाएगा।
तो आप देख सकते हैं आलू को हम इस तरीके से कद्दूकस कर लेते हैं। तो जब तक हम आलू को कद्दूकस कर रहे हैं तब तक हमारी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर आप लोग नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से रेसिपी देखने के लिए। तो देख सकते हैं हमने आलू को कद्दूकस कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसको पानी से बाहर निकालेंगे। अच्छे से पानी को पहले निचोड़ देंगे, उसके बाद में पानी से इनको बाहर निकालेंगे। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने पैन रख दिया है। पैन में एक चम्मच तेल डालेंगे। इसमें हम डालेंगे हाफ चम्मच से थोड़ा सा कम जो है कलौंजी डालेंगे। आप देख सकते हैं गाइस यहाँ पर हमने कलौंजी ली है। और जो है गाइस अगर आपके पास कलौंजी नहीं है तो आप जो है सरसों डाल दीजिए। यहाँ पर हम हाफ चम्मच से थोड़ा सा कम साबुत जीरा डालेंगे। जब ये पक जाएंगे तो इसके अंदर हम अपना कद्दूकस किया हुआ आलू डाल देंगे। तो आलू डालने के बाद में गाइस यहाँ पर मैं डाल देती हूँ हाफ चम्मच वापस से कुटी हुई लाल मिर्च। आप यहाँ पर बारीक कट करके हरी वाली मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे छोटे बच्चे हैं तो मैं यहाँ पर उसको स्किप कर रही हूँ। यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। उसके बाद में हाफ चम्मच मैं यहाँ पर डाल दूँगी धनिया पाउडर और हाफ चम्मच यहाँ पर मैं डाल दूँगी गाइस गरम मसाला पाउडर। गरम मसाला डालने के बाद में, मसाले को डालने के बाद में गाइस यहाँ पर मैं डाल दूँगी एक मीडियम साइज का बारीक कट करके प्याज डाल दूंगी और उसके बाद में एक बड़े साइज का बारीक कट करके यहाँ पर मैं शिमला मिर्च डाल दूंगी। आप अपने मन पसंदीदा और भी सब्जियों को डाल सकते हैं गाइस। तो हमने यहाँ पर तीन सब्जी डाली है, आलू डाला है, प्याज हमने डाला है, हमने शिमला मिर्च डाल दी है गाइस। अगर आप डालना चाहते हैं तो पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, बीन्स डाल सकते हैं। अगर इसमें से अगर आपके पास शिमला मिर्च नहीं है तो आप दूसरी सब्जियां भी डाल सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो फिर आप इनको शिमला मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ आलू प्याज से भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमने ज़रूरत के मुताबिक वापस से नमक डाल दिया है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि हमने नमक आटे के अंदर भी डाला है। अब यहाँ पर इनको जो है नमक को डालकर बढ़िया से इनको मिक्स कर लेते हैं। और मिक्स करने के बाद में गाइस यहाँ पर मैं इनको कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम आंच पर ढक दूंगी और ढक कर अपने आलूओं को पका लूँगी। तो आलू पकने में समय बिल्कुल नहीं लेंगे क्योंकि आलू को हमने कद्दूकस किया है गाइस। तो हम यहाँ पर मसाले को बहुत ही मामूली डालेंगे, ज़्यादा मसाला नहीं डालेंगे। तो चलिए अब इनको ढक देते हैं और ढककर इनको हम जो है धीमी आंच पर पका लेते हैं। तो देख सकते हैं इसके अंदर कितना भाप बन गया है और इसका मतलब ये है कि हमारा जो आलू है, हमारी सब्जी जो है वो पक चुकी है गाइस। लेकिन अभी हमारी सब्जी में जो थोड़ा बहुत कसर है वो जब हम इनको फ्राई करेंगे तो ये जो है पक जाएगी। तो देख सकते हैं ना गाइस, इनको हमने बहुत ही अच्छे से पकाया है, लेकिन इनको चला चला कर आपको पकाना है। तो चलिए वापस से दो मिनट के लिए ढक देती हूँ।
तो गाइस आप इसको जो है आलू को उबाल कर भी बना सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमने आलू को उबाला नहीं है क्योंकि इससे हमारे टाइम का भी बचत होगा और हमारे गैस का भी बचत होगा और हमारी जो रेसिपी है वो बहुत ही डिलीशियस बनेगी, जूसी बनेगी। अब आप सोचेंगे जूसी कैसे बनेगी, तो गाइस मैं वो भी आपको आगे दिखाऊंगी, मैं ऐसे ही नहीं बोल रही हूँ। जब हम आलू को उबालते हैं तो आलू उबालने में हमें समय लगता है, टाइम लगता है, लेकिन अगर हम आलू को कद्दूकस करके बनाएंगे गाइस तो हमारा जो ये नाश्ता है इसको हम इस तरीके से तड़का दे के देख सकते हैं, जैसे हमने आगे बनाया है आप देख ही सकते हैं गाइस ये किस तरीके से कितना टेस्टी जो है वो बना है। अगर आप आलू उबाल कर बनाएंगे तो आपको आलू जो है मैश करके इसमें जो हमने मसाले डाले हैं वो मसाले आप डाल दीजिए, प्याज डाल दीजिए और अगर सब्जी डालना चाहते हैं तो बाकी की भी सब्जी डाल सकते हैं। तो फिर यूं ही आपको ऐसे ही बनाना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कच्चे आलू से बनाएंगे तो जल्दी आपकी फीलिंग भी बन जाएगी और आपकी रेसिपी भी बहुत ही चटपटी बनेगी। चलिए गाइस हमारी फीलिंग जो है वो तैयार हो चुकी है। अब इसको हम ठंडा होने देते हैं, तब तक अपने आटे को हम वापस से गूँथ लेते हैं। हमारी जो सूजी है बहुत ही अच्छे से फूल चुकी है गाइस, आप देख सकते हैं। तो अब इनको हम अच्छे से हाथों से इस तरीके से गूँथ गूँथ कर इनको बढ़िया से सेट कर लेते हैं गाइस। तो देख सकते हैं आटा हमारा जो बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। तो चलिए अब इनको सेट करने के बाद में गाइस इसी तरीके से अब इनकी एक लोई बना लेते हैं। तो प्यारी सी एक मैं एक लोई बना रही हूँ, अगर आप चाहिए तो आप दो भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं एक लोई बनाऊंगी और इनकी बड़ी सी हम रोटी बेल लेंगे। लेकिन आपको ये बात का ध्यान रखना है कि आपको रोटी को ज़्यादा मोटा नहीं करना है गाइस, ना ज़्यादा पतला रखना है। जितना हम घर में रोटी बनाते हैं नॉर्मल, उससे थोड़ी सी सिर्फ हमें मोटी रखनी है, नहीं तो आप जितना पतला इसको बेल सकते हैं उतना पतला बेल कर अगर आप बनाओगे तो उतना ही बढ़िया रिजल्ट आपको मिलेगा गाइस। तो देख सकते हैं गाइस इसको हम बेल लेते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं रखना है कि कहीं बीच में पतला रहे, मोटा रहे, किनारे पे पत-, मोटा रहे, एक साइड में एकदम बराबर में आप इसको बे-, बेलिए। जितना पतला आप इसको बेलोगे उतना अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा गाइस। तो देख सकते हैं इनको बहुत ही अच्छे से बेल लिए हैं गाइस। हमारी खूब बड़ी सी रोटी बेल कर हमने इनको तैयार कर ली है, आप देख सकते हैं। तो गाइस यकीन मानिए बहुत ही बेस्ट नाश्ता इसका बनेगा। अगर एक बार आप बनाकर इसको खा लोगे तो दोबारा बनाने पर इसी तरीके से मजबूर हो जाओगे। इसलिए मैं कहती हूँ कि इस रास्ते को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर हमारे भाई देख रहे हैं तो अपने घरों में शेयर कीजिए, ताकि जब आपके घरों में बनेगा तभी तो आप खाने को पाओगे। तो देख सकते हैं गाइस हमारी रोटी बिलकर तैयार हो चुकी है। तो अब हमने जो फीलिंग बनाई थी वो भी जो है हमने इसके ऊपर डाल दी है, लेकिन अभी फ़िलहाल ये गर्म है। लेकिन अगर आप अपने घर में बना रहे हैं तो थोड़ा इसको टाइम दीजिए, थोड़ा ठंडा हो जाएगा। लेकिन अगर हम अब हम गाइस वीडियो बना रहे हैं तो हमारे पास उतना टाइम नहीं है, फिर भी हम क्या करेंगे, हम तो इनको फैला ही लेते हैं। तो चलिए इनको हमने बहुत ही अच्छे से फैला लिया है।
अब आगे हमें जो है आधे इंच की इतना जगह छोड़ देना है ताकि जो हम रोल बना रहे हैं, रोल हमारा जो है वो अच्छे से चिपक जाए। यहाँ पर हमें इनको दबा दबा कर बढ़िया से इनको रोल को बनाना है। आप देख सकते हैं इस तरीके से हम रोल बनाएंगे गाइस। और रोल बनाने के बाद में इनके जो साइड हैं, किनारे हैं इनके, पहले इनके मुंह को बंद करेंगे। और मुंह बंद करने के बाद में गाइस हम अपने जो ये हमने रोल बनाई है, रोल को अपने और हम बढ़ा लेते हैं, यानी और इनको हम पतला कर लेते हैं। तो इस तरीके से हम इनको पतला करेंगे थोड़ा सा बढ़ाकर, क्योंकि अभी रोल हमारा जो है वो मोटा है, तो इसलिए हम इनको थोड़ा सा सूखा आटा डालेंगे और सूखा आटा डालकर इस तरीके से हाथों से दबा दबा कर इनको हम पतला कर लेते हैं। जब हम हाथों से इस तरीके से दबाकर पतला करेंगे तो हमारा जो रोल है वो और लंबा बनेगा और जो हम इनकी जो है पीस बनाने वाले हैं वो एकदम परफेक्ट बनेगी। तो चलिए गाइस, हमने इनको अपने रोल को इस तरीके से बढ़ा लिया है, यानी हमने इनको मीडियम जो है जितना हमें चाहिए था उस हिसाब से हमने इनको कर लिया है। अगर आप भी रोल को बना रहे हैं और रोल आपका पत-, मोटा है ज़्यादा, तो इस तरीके से आप हाथों से दबाकर सूखे आटे को पहले लगाइए, उसके बाद में हाथों से दबा दबाकर थोड़ा सा खींचकर आप इसको इस तरीके से बढ़ाकर जो है मीडियम कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने इनकी कटिंग कर ली है हाफ हाफ इंच की, यानी आधे इंच की कटिंग हमने की है। और ये जो कटिंग हमने की है एकदम परफेक्ट है, आप इस हिसाब से कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा बड़ा करेंगे, ज़्यादा मोटा कटिंग करेंगे तो जो है आपकी पीस जो है वो ज़्यादा बड़ी बन जाएगी। तो यहाँ पर आप जो है इस हिसाब से अगर कटिंग करेंगे आधे आधे इंच की तो ये एकदम परफेक्ट रहेगी। तो देख सकते हैं इस तरीके से कटिंग करने के बाद में हमने हल्के हल्के से हाथों से प्रेस करके इनको दबाकर जो है सेट कर लिया है। तो यहाँ पर हमने जो घोल बनाया था, ये हमारा सूजी जो है वो फूल चुका है। तो फूलने के बाद में थोड़ा सा मोटा हो चुका है, यानी गाढ़ा हो चुका है। तो इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और घोल को थोड़ा सा पतला कर लेंगे। अब इसमें हम एक एक पीस को डालेंगे और एक तरफ हमने तेल को रख दिया है गर्म होने के लिए। तेल हमारा मीडियम गर्म हो चुका है। अब हम जो है घोल के अंदर एक एक पीस को डालेंगे, यानी एक एक टिक्की को डालकर उसके बाद में हम तेल के अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पर आप लोग सोच रहे होंगे कि हमारे तेल में झाग क्यों आ रहा है, तो हमने सरसों का तेल लिया है गाइस। सरसों के तेल में झाग आएगा। अगर आप रिफाइन ऑयल से यानी मीठे तेल में अगर फ्राई करेंगे तो फिर झाग नहीं आएगा। तो जब ये अभी पक जाएगा गाइस, उसके बाद में झाग जो है वो खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आपको तुरंत टच नहीं करना है। जब इसका आप जानिए कि ये मतलब पक चुके हैं, थोड़ा से टाइट हो चुके हैं, उसके बाद ही आप इनको टच कीजिए और इनको पलटी कर लीजिए।
तो देख सकते हैं जैसे ये पक रहे हैं वैसे जो है झाग जो है वो ख़त्म हो गए हैं। तो यहाँ पर गाइस उलट पलट कर हम इनको बढ़िया से सेक लेते हैं। तो हमने इनको सूजी से बनाया है तो ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे गाइस। आप देख सकते हैं ये बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, लेकिन खाने में इतने स्वादिष्ट, इतने टेस्टी हैं कि इनके आगे समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी भी फीके पड़ने वाले हैं। आप अगर एक बार इस नाश्ते को बनाकर खा लोगे तो बाज़ार से समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी कभी नहीं लाओगे। इस तरीके से अपने घर में जो है बहुत ही टेस्टी नाश्ता बना सकते हैं। अगर आपके घर में कोई मेहमान, कोई गाइस आ जाए तो भी आप इनको आराम से बना सकते हैं गाइस। तो चलिए अब हम आपको गार्निश करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं ना कितनी बेहतरीन हमारी सूजी और आलू से बनकर हमारे नाश्ते तैयार हो चुके हैं। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में, रिश्तेदारों में, व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर कीजिए। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इस तरीके से रेसिपी देखने के लिए। देख सकते हैं ना गाइस अंदर से कितनी जूसी लग रही है, कोई नहीं कहेगा कि इसको हमने आलू से बनाया है। बहुत ही बेहतरीन है, बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही डिलीशियस है। इसके आगे समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी सब भी फीके पड़ने वाले हैं। तो चलिए गाइस इसी तरीके से वीडियो देखते रहिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर गाइस आप लोगों को हमारी रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए फिर मिलेंगे नई वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।